नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। आज हम देखने वाले हैं यहाँ पर फूड न्यूट्रिशन हाइजीन, मतलब आहार पोषण और स्वच्छता के जो पार्ट नंबर कौन सा रहने वाला है, ये रहने वाला है पार्ट नंबर सिक्स। इससे पहले मैंने पांच पार्ट आपको प्रोवाइड कर रखे हैं, नहीं देखे हैं डिस्क्रिप्शन दे रखा है वीडियो का लिंक, वहां पर जाके आप पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं, ठीक है। और जिस किसी को इसकी PDF चाहिए भाई, जिस किसी को इसकी PDF चाहिए उसको जाना है टेलीग्राम पर, वहां पर आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो बढ़ते हैं भाई क्वेश्चनों की ओर फटाफट। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, आयोडीन से रिलेटेड है। फर्स्ट क्वेश्चन, आयोडीन एक खनिज लवण है, अर्धपूर्ण तत्व है, ट्रेस खनिज खनिज तत्व है, मेजर खनिज तत्व है या फिर पूर्ण खनिज तत्व है। कैसा खनिज तत्व है ये आपको बताना है। तो जो आयोडीन है वो कैसा है, ट्रेस खनिज तत्व है। राइट आंसर रहने वाला है ऑप्शन नंबर बा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, आयोडीन की कमी से होने वाला रोग कौन सा है? घेंगा है, एनीमिया है, स्कर्वी है या फिर क्वाशियरकर है। तो क्वाशियरकर होता है प्रोटीन से, एनीमिया होता है लोहे की कमी से, स्कर्वी हो जाएगा विटामिन सी से। तो बचता कौन सा है, घेंगा। आयोडीन कमी से कौन सा होता है, घेंगा रोग होता है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, आयोडीन शरीर में कहाँ पाया जाता है? थायराइड ग्रंथि, एड्रिनल ग्रंथि, पीयूष ग्रंथि या फिर एंडोक्राइन ग्रंथि। राइट आंसर क्या होगा भाई? इन लोगों का आंसर आ चुका है थायराइड ग्रंथि, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सामान्य स्वास्थ्य सामान्य स्वस्थ व्यक्ति के शरीर में कितना आयोडीन होना चाहिए? तो कितना होना चाहिए आपको बताना है, बीस से चालीस ग्राम, बीस से पच्चीस ग्राम, दस ग्राम या फिर तीस ग्राम। राइट आंसर क्या होगा ये आपको यहाँ पर बताना था। तो सामान्य स्वस्थ व्यक्ति के शरीर में कितना आयोडीन होना चाहिए? बीस से पच्चीस ग्राम होना चाहिए ना, बिल्कुल बीस से पच्चीस ग्राम होना चाहिए। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, सर्वप्रथम किसके द्वारा थायराइड ग्रंथि की खोज की गई थी? तो थायराइड ग्रंथि की खोज किसके द्वारा की गई थी? मुल्डर के द्वारा, फंक के द्वारा, कैंडल के द्वारा, ये सभी के द्वारा। विटामिन की खोज किसने की थी? फंक ने की थी। प्रोटीन की खोज किसने की थी? मुल्डर ने की थी। अब ये कह रहा है थायराइड ग्रंथि की खोज किसने की थी, ये आपको यहाँ पर बताना है। प्रोटीन की खोज किसने की थी? मुल्डर ने मुल्डर ने की थी। फंक ने विटामिन की खोज की थी। और ये थायराइड ग्रंथि की जो खोज होती है वो किसने है, किसने की है? कैंडल ने की है। किसने की है? कैंडल ने की है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन पे हम कहाँ थे, ठीक है, तो यहां पर हो जाएगा कैंडल। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, थायरोक्सिन कैसा हार्मोन है? जो थायरोक्सिन है वह कैसा हार्मोन्स है? अंतःस्रावी हार्मोन्स, बाह्यस्रावी हार्मोन्स, एड्रिनल हार्मोन्स या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर क्या रहने वाला है ये आपको बताना है।
तो जो थायरॉक्सिन है वो कैसा हार्मोन्स है? अंतःस्रावी हार्मोन्स है। कैसा है? अंतःस्रावी हार्मोन्स है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, घेंगा रोग मुख्यतः किसमें देखने को मिलता है? वयस्कों में, वृद्धों में, बच्चों में या फिर महिलाओं में? घेंगा रोग मुख्यतः किसमें देखने को मिलता है? तो यह महिलाओं में देखने को मिलता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, वयस्कों में कौन सा रोग देखने को मिलता है? वयस्क जो हो जाते हैं उनमें कौन सा रोग देखने को मिलता है ये आपको बताना है। मिक्सीडिमा, ऑस्ट्रोपोरोसिस, ऑस्ट्रोमिलेशिया या इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। वयस्कों में कौन सा रोग देखने को मिलता है? तो वो हो जाता है मिक्सीडिमा। क्या हो जाता है? मिक्सीडिमा। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, बच्चों में आयोडीन की कमी से रोग उत्पन्न हो जाता है, ऑस्टियोपोरोसिस, क्रिटिनिज्म या फिर मिक्स मिक्सीडिमा या फिर घेंगा। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। तो बच्चों में आयोडीन की कमी से जो रोग उत्पन्न हो जाता है वह हो जाता है क्रेटिनिज्म। क्या हो जाएगा? क्रेटिनिज्म रोग उत्पन्न हो जाता है आयोडीन की कमी से। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। घेंगा रोग किसे प्रभावित करता है? हाथ, पैर, गर्दन या फिर अंगुलियों को? राइट आंसर क्या रहने वाला है ये आपको बताना है, ये तो सभी को पता होगी किसे करता है भाई, गर्दन के लिए। ठीक है, कहाँ होती है थायराइड ग्रंथि? गर्दन के पास होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, आयोडीन का अवशोषण कहाँ होता है? किडनी में, छोटी आंत में, यकृत में या फिर बड़ी आंत में? राइट आंसर क्या रहने वाला है? तो अवशोषण कहाँ होगा भाई? छोटी आंत में अवशोषण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन रखा है, समुद्री भोजन में आयोडीन की कितनी मात्रा पाई जाती है? जो समुद्री भोजन होता है उसमें आयोडीन की कितनी मात्रा होती है? चौवन ग्राम, तीस ग्राम, बीस ग्राम या फिर दस ग्राम। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। समुद्री भोजन में आयोडीन की मात्रा कितनी होती है भाई? चौवन ग्राम होती है, 54 ग्राम होती है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्रेटिनिज्म रोग के लक्षण हैं। क्रेटिनिज्म जो रोग होता है उसमें रोग के लक्षण क्या हैं? किससे होता है? आयोडीन की कमी से। किसमें होता है? बच्चों में होता है। आप पूछ रहा है इसके लक्षण क्या हैं? वृद्धि रुकना या फिर चयापचय की दर घटना, पेट का आकार बढ़ना, ये सभी। राइट आंसर क्या रहने वाला है ये आपको बताना है। तो क्रेटिनिज्म रोग जो होता है बच्चों के लिए आयोडीन की कमी से, उसमें क्या होता है? वृद्धि रुक जाती है, चयापचय की दर घटना होता है तथा पेट का आकार बढ़ जाता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये सभी रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है मिक्सीडिमा रोग के लक्षण हैं। जो मिक्सीडिमा रोग हो जाता है उसके रोग के लक्षण क्या हैं आपको बताना है।
सूखे बाल व कड़े, ठीक है, सूखे बाल होते हैं व कड़े होते हैं, त्वचा शुष्क होती है, पीली व मोटी होती है, आवाज भारी होना, ये सभी। राइट आंसर क्या होगा? ये सभी, ठीक है। मिक्सीडिमा रोग में क्या हो जाता है? सूखे बाल तथा हार्ड हो जाते हैं, कड़े हो जाते हैं, त्वचा शुष्क हो जाती है, ड्राई हो जाती है तथा पीली व मोटी हो जाती है, ठीक है, और आवाज कैसी हो जाती है? भारी हो जाती है। तो राइट आंसर हो जाएगा ये सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, आयोडीन का अच्छा स्रोत है कौन है? मांस है, साधारण नमक, जल या फिर संतरा। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। तो आयोडीन का जो अच्छा स्रोत है वो हो जाता है साधारण नमक। जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर आ रहा था बिल्कुल राइट आंसर। मूत्र के द्वारा आयोडीन की कितनी मात्रा उत्सर्जित हो जाती है? तो कितनी मात्रा होती है ये आपको बताना है। एक बटा दो भाग, एक बटा तीन भाग, दो बटा तीन भाग या इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर क्या रहने वाला है ये आपको बताना है। मूत्र के द्वारा आयोडीन की कितनी मात्रा उत्सर्जित हो जाती है, बाहर निकाल दी जाती है, तो वो हो जाता है दो बटा तीन भाग। कितना? दो बटा तीन भाग मूत्र को बाहर निकाल दिया जाता है, आयोडीन को मूत्र के द्वारा बाहर निकाल दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, स्वस्थ व्यक्ति को आयोडीन की कितनी मात्रा चाहिए? स्वस्थ व्यक्ति है तो उसे आयोडीन की कितनी मात्रा चाहिए आपको बताना है। 0.15 से 3 ग्राम, 3 मिलीग्राम, या फिर 0.15 से 0.2 मिलीग्राम, चार से चार से 5 मिलीग्राम या फिर 2 से 3 मिलीग्राम। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। तो स्वस्थ व्यक्ति में स्वस्थ व्यक्ति को आयोडीन की कितनी मात्रा चाहिए तो वो हो जाती है 0.15 से 0.2 मिलीग्राम। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, अंडा में कितने माइक्रोग्राम आयोडीन पाया जाता है? अंडे में कितने माइक्रोग्राम आयोडीन पाया जाता है? 14.5 माइक्रोग्राम, 15 माइक्रोग्राम, 20 माइक्रोग्राम या फिर 25 माइक्रोग्राम। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। अंडे में कितने माइक्रोग्राम आयोडीन पाया जाता है? तो अंडे में भाई 14.5 माइक्रोग्राम आयोडीन पाया जाता है। कितने? 14.5 माइक्रोग्राम आयोडीन पाया जाता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा, यहाँ कह रहा है सब्जियों में आयोडीन की मात्रा क्या होती है? जो सब्जियां हैं उनमें आयोडीन की मात्रा कितनी होती है? दस मिली दस माइक्रोग्राम, उनतीस माइक्रोग्राम या फिर 25 माइक्रोग्राम या 30 माइक्रोग्राम। तो राइट आंसर क्या रहने वाला है ये आपको बताना है। तो सब्जियों में जो आयोडीन की मात्रा होती है वह होती है 29 माइक्रोग्राम। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा। आगे देखते हैं, किस सन में थायराइड ग्रंथि की खोज हुई थी? ठीक है, तो थायराइड ग्रंथि की खोज किस सन में हुई थी ये आपको बताना है। 1958 में, 1900 में, 1915 में, 1926 में। राइट आंसर क्या रहने वाला है ये आपको बताना है।
तो थायराइड ग्रंथि की जो खोज हुई थी वो हुई थी 1915 में। राइट आंसर रहने वाला है 1915, मतलब सा। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर, तो फ्लोराइन की बात करते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो कह रहा है फ्लोराइन, फ्लोरिन, फ्लोरिन किससे संबंधित है? फ्लोरिन जो है वो किससे संबंधित है ये आपको बताना है। हाथों से, दांतों से, मुख से या फिर दांतों से, आंतों से। फ्लोरिन किससे संबंधित है, फटाफट इसका आंसर दीजिएगा। तो जो फ्लोरिन है वो किससे है भाई? फ्लोरिन हो जाता है दांतों से संबंधित। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ब। फ्लोरिन किससे संबंधित है? दांतों से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, फ्लोरिन की अधिकता से दांतों में रोग उत्पन्न होता है, कौन सा होता है? क्वाशियोरकर, कैविटी, दंत फ्लोर फ्लोरसिन या फिर इनमें से कोई नहीं। यहां पर राइट आंसर कौन सा रहने वाला है यह आपको बताना है। फ्लोरिन की अधिकता से दांतों में जो रोग उत्पन्न होता है वो होता है दंत फ्लोरोसिन, ठीक है, कौन सा? दंत फ्लोरोसिन। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर, फ्लुओर फ्लुओर फ्लुओरिन का कार्य है क्या है ये आपको बताना है। फ्लुओरिन का कार्य क्या है? शक्ति व चमक, दांतों को रोगों से बचाना, चूने की तरह सफेद रखना, ये सभी। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। जो फ्लोरिन का दांतों के लिए कार्य होता है वो होता है इनकी शक्ति तथा चमक बनाए रखना, दांतों को रोग से बचाना तथा चूने की तरह सफेद रखना। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर दा हो जाएगा, ये सभी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, फ्लोरिन की अधिकता से शरीर में क्या बदलाव होता है? अगर फ्लोरिन की अधिकता हो जाए हमारे शरीर में तो क्या बदलाव होगा ये आपको बताना है। भूख कम लगना, इनेमल में कमजोरी, खुरदरापन आना, अस्थियां कमजोर होना, ये सभी। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। अगर फ्लोरिन की अधिकता हो जाती है हमारे शरीर में तो भूख कम लगना हो जाता है, एनिमल कमजोर हो जाता है तथा खुरदरापन आ जाता है उसमें, और अस्थियां कमजोर हो जाती हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा ये सभी लक्षण हमें देखने को मिलते हैं। आगे बढ़ते हैं, कह रहे हैं पानी में फ्लोरिन की संतुलित व औसत मात्रा कितनी होती है? पानी में जो फ्लोरिन की संतुलित व औसत मात्रा होती है वह कितनी होती है? चार से पाँच ppm या फिर एक से दो ppm, तीन से चार ppm, ये सभी। राइट आंसर क्या रहने वाला है ये आपको बताना है। तो एक से दो, ठीक है, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा। आगे बढ़ते हैं, फ्लोरिन की प्राप्ति का उत्तम स्रोत क्या है? फ्लोरिन की प्राप्ति का उत्तम स्रोत क्या है आपको बताना है। जल है, गंदा जल है, बाष्प है या फिर कुएं हैं। तो राइट आंसर क्या रहने वाला है ये आपको बताना है।
फ्लोरिन की प्राप्ति का उत्तम स्रोत जो होता है वह हो जाता है जल। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, चाय व समुद्री मछली में निम्न में से क्या पाया जाता है? चाय व समुद्री मछली में निम्न में से क्या पाया जाता है? जिंक, विटामिन, क्लोरिन या फ्लोरिन। राइट आंसर क्या हो जाएगा? चाय व समुद्री मछली में निम्न में से क्या पाया जाता है? फ्लोरिन पाया जाता है। राइट आंसर हो जाएगा option number the. Next question की बात करते हैं, फ्लोरिन अल्प मात्रा में उपस्थित रहता है, दूध में, सब्जी में, अनाज में या फिर यह सभी में। फ्लोरिन अधिक मात्रा में कहाँ होता है? जिसका स्रोत होता है जल में। फ्लोरिन ज्यादा कहाँ होता है? जल में। सबसे कम उपस्थित होता है वो किसमें होता है? दूध में, सब्जियों में, अनाजों में। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? उपयुक्त सभी रहने वाला है ऑप्शन नंबर द. अब यहां से स्टार्ट हो जाता है तुम्हारा जिंक। तो जिंक की खोज किसने की ये आपको बताना है, किसके द्वारा हुई थी? मुल्डर के द्वारा, मान के द्वारा, फंक के द्वारा, ये सभी। तो राइट आंसर क्या रहने वाला है ये आपको बताना है। मुल्डर ने किसकी खोज की थी? प्रोटीन की। फंक ने किसकी की थी? विटामिन की। मान ने किसकी की थी? जिंक की। ठीक है, जिंक की खोज किसने की थी? जिंक की खोज की थी मान ने। राइट आंसर क्या जाएगा? ऑप्शन नंबर बार रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर जिंक की खोज कौन से सन में हुई? किसने की थी? मान ने की थी। कौन से सन में हुई? उन्नीस सौ उनतालीस में, उन्नीस सौ उन्नीस में, उन्नीस सौ पचास में या उन्नीस सौ बारह में। राइट आंसर क्या रहने वाला है ये आपको बताना है। तो जिंक की खोज हुई थी वो कब हुई थी? उन्नीस सौ उनतालीस में हुई थी। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, सत्तर किलोग्राम वाले व्यक्ति के शरीर में कितना जिंक होगा? अगर सत्तर किलोग्राम का कोई व्यक्ति है तो उसमें जिंक की मात्रा कितनी होगी आपको बताना है। चार से आठ पॉइंट एक ग्राम, एक पॉइंट एक से दो पॉइंट दो ग्राम या फिर तीन पॉइंट जीरो चार ग्राम या फिर एक पॉइंट चार से दो पॉइंट तीन ग्राम। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। तो जिन लोगों का आंसर आ चुका है यहाँ पर वन पॉइंट फोर से टू पॉइंट थ्री ग्राम, तो जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर दा आ रहा है बिल्कुल राइट आंसर अपना रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या रहने वाला है? क्या रक्त में कितनी मात्रा में जिंक उपस्थित रहता है? जो रक्त है उसमें कितनी मात्रा में जिंक उपस्थित होता है ये आपको बताना है। जीरो पॉइंट सात मिलीग्राम या फिर दो मिलीग्राम या जीरो पॉइंट वन मिलीग्राम या फिर तीन मिलीग्राम। तो राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। रक्त की यहाँ पर बात हो रही है, रक्त में जिंक कितने परसेंट कितने उपस्थित होता है? जो रंग रक्त होता है उसमें जिंक की जो मात्रा होती है वो होती है जीरो पॉइंट सात मिलीग्राम। कितनी होती है? जीरो पॉइंट सात milligram. Right answer option number आ रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, जिंक के अवशोषण में कौन बाधा उत्पन्न करता है? जो जिंक का अवशोषण होता है उसमें उसकी बाधा कौन उत्पन्न करता है ये आपको बताना है। क्लोरीन, सोडियम बेजोने, बेजोइंट या फिर फाइट, फाइटिक अम्ल, ये सभी। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है।
जिंक के अवशोषण में बाधा उत्पन्न जो करता है वो करता है फाइटिक अम्ल। क्या? फाइटिक अम्ल। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, जिंक का निष्कासन किसके द्वारा होता है? जो जिंक का निष्कासन होता है वह किसके द्वारा होता है? फेफड़े द्वारा, मल द्वारा, त्वचा द्वारा या फिर यह सभी। राइट आंसर क्या रहने वाला है? जो जिंक का निष्कासन होता है शरीर से बाहर निकालना, तो वह किसके द्वारा होता है? वह होता है मल के द्वारा। राइट आंसर क्या रहने वाला है? ऑप्शन नंबर बारह रहने वाला है। जिंक हमारे शरीर से किसको निकलती है? मल के द्वारा बाहर निकलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, सामान्यतः जिंक की कितनी मात्रा आवश्यक है? सामान्यतः जिंक की कितनी मात्रा आवश्यक है? 10 से 15 मिलीग्राम, 1 से 10 मिलीग्राम, 20 मिलीग्राम या 10 से 20 मिलीग्राम। राइट आंसर क्या रहने वाला है ये आपको बताना है। सामान्यतः जिंक की कितनी मात्रा आवश्यक है? तो वह हो जाती है 10 से 15 मिलीग्राम। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, घाव भरना यह किसका कार्य है? जो घाव भरना है वह किसका कार्य है? सल्फर का, जिंक का, सोडियम का, ये सभी। घाव को भरना किसका कार्य होता है? तो यह कार्य होता है भाई जिंक का। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बा हो जाएगा। घाव का भरना किसका कार्य है? जिंक का कार्य है। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। जिंक की प्राप्ति हेतु साधन कौन कौन से हैं? जिंक की प्राप्ति हेतु साधन कौन कौन से हैं? पहला दे रखा है जिलेटिन, गेहूं का भूसा, यकृत या फिर यह सभी। जिंक की प्राप्ति हेतु साधन कौन कौन से हैं यहां पर आपको बताना है कौन सा राइट होगा। तो जिलेटिन के द्वारा, <clears throat> गेहूं का भूसा, यकृत, तो राइट आंसर हो जाएगा यह सभी। जिन लोगों का आंसर आ चुका है ये सभी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, चूहों की वृद्धि में कमी देखी गई, चूहों की वृद्धि में कमी देखी गई किस तत्व की कमी से? चूहों की वृद्धि में जो कमी देखी गई थी वह किस तत्व की कमी से देखी गई थी आपको बताना है। जिंक से, फ्लोरीन से, सोडियम से या फिर आयरन से। तो राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है ये आपको बताना है। जिंक की वृद्धि में कमी देखी गई थी किससे? जिंक सॉरी चूहों की वृद्धि में कमी देखी गई थी किस तत्व की कमी से? तो वो हो जाती है जिंक की कमी से। राइट आंसर क्या रहने वाला है? ऑप्शन नंबर आर रहने वाला है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। जिंक की कमी से बाल झड़ जाते हैं क्यों, इसको क्या कहा गया है? जिंक की जो कमी हो जाती है उससे क्या होते हैं, बालों का झड़ना स्टार्ट हो जाता है। इसको क्या कहा जाता है आपको बताना है। बुखार, एलोपेसी, पिसिया या फिर रक्तचाप या फिर एनीमिया।
तो राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा ये आपको बताना है। जिंक की कमी से बाल झड़ जाते हैं, इसको क्या कहा गया है? तो इसका राइट आंसर जो अपना हो जाएगा वो रहने वाला है एलोपीसिया। क्या हो जाएगा? एलोपीसिया। जिन लोगों का आंसर आ चुका है ऑप्शन नंबर बा बिल्कुल राइट रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, जिंक की कमी से कौन कौन से रोग हो जाते हैं? पहला दे रखा है लोहे की कमी, संतोत्पत्ति में असफलता, रक्त अल्पता नामक रोग, उपयुक्त सभी। तो कौन सा यहां पर बिल्कुल राइट रहने वाला है ये आपको बताना है। जिंक की कमी से कौन कौन से रोग उत्पन्न हो जाते हैं? लोहे की कमी हो जाती है, संतोत्पत्ति में असफलता देखने को मिलती है तथा रक्त अल्पता नामक रोग हो जाता है। तो यहाँ पर राइट क्या हो जाएगा? उपयुक्त सभी रहने वाला है। ये जिंक की कमी के रोग हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, बौने होना व लड़कों में प्रजनन संस्था की परिपक्वता में कमी किस तत्व के कारण आती है? बौने होना तथा लड़कों में प्रजनन प्रजनन संस्थान की परिपक्वता में कमी किस तत्व के कारण आती है ये आपको बताना है। जिंक, कार्बोज, प्रोटीन, वसा। तो किसकी कमी से आती है? तो वह आती है जिंक की कमी से। जिन लोगों का आंसर आ चुका है ऑप्शन नंबर आ बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, यहाँ पर प्रोटीन यूरिया, प्रोटीन यूरिया होने का क्या कारण है? प्रोटीन यूरिया होने का क्या कारण है ये आपको बताना है। अत्यधिक मात्रा में जिंक का संगठन, अत्यधिक मात्रा में जिंक का निष्कासन, या फिर जिंक का कार्य ना कर पाना, प्रोटीन की अधिक मात्रा का निष्कासन। तो राइट आंसर क्या रहने वाला है ये आपको बताना है। तो राइट आंसर हो जाएगा अत्यधिक मात्रा में जिंक का निष्कासन शरीर से अगर बाहर हो जाता है तो कौन सा रोग उत्पन्न होगा? तो होगा प्रोटीन यूरिया होने का कारण आपको देखने को मिलने वाला है। अब यहां से आगे बढ़ते हैं तो स्टार्ट होता है हमारा क्या? विटामिन। ठीक है, क्या स्टार्ट होने वाला है अभी? विटामिन यहाँ से स्टार्ट होता है। तो हम देखेंगे वाटर सॉल्युबल विटामिन के बारे में। तो विटामिन वाटर सॉल्युबल विटामिन कौन कौन से हैं? तो आते हैं बी और सी। ठीक, कौन से आते हैं? बी और सी हो जाते हैं। तो पहला देखते हैं, विटामिन की खोज किस वैज्ञानिक ने की? आपको बताना है, पाखी ने, फंक ने, राजा ने या फिर मुल्डर ने। तो विटामिन की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? फंक ने की थी। राइट आंसर रहने वाला है ऑप्शन नंबर बा। प्रोटीन की खोज किसने की थी? मुल्डर ने की थी। दोनों की दोनों आपको याद होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, विटामिन की खोज किस सन में हुई थी? इसका आपको आंसर देना है। विटामिन की खोज किस सन में हुई थी? 1800 में, 1911 में, 1912 में या फिर हो जाता है आपका 1920 में। तो विटामिन की खोज कब हुई थी? विटामिन की खोज हुई थी 1912 में। जिन लोगों का आंसर आ चुका है ऑप्शन नंबर सा बिल्कुल राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, विटामिन दो शब्दों से मिलकर बना है, वह है वाइटल अमीन, विस्कोस अमीन, बेरी अमीन, इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है ये आपको बताना है। तो हो जाएगा बाइटल और अमीन। जिन लोगों का आंसर आ चुका है ऑप्शन नंबर आ बिल्कुल राइट आंसर। पानी में घुलनशील विटामिन है, जो पानी में घुलनशील विटामिन कौन से हैं? बी और सी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, विटामिन बी के प्रकार कौन से हैं? विटामिन बी के प्रकार कौन कौन से हैं ये आपको बताना है। थायमीन है, निकोटिनिक एसिड है, राइबोफ्लेविन है या फिर ये सभी हैं। तो विटामिन बी के प्रकार कौन से हैं ये आपको यहाँ पर बताना था। तो विटामिन बी के जो प्रकार हैं, थायमीन हो जाता है और निकोटिनिक एसिड हो जाता है, राइबोफ्लेविन हो जाता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर दा हो जाएगा ये सभी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, विटामिन बी समूह में होने के कारण इसको क्या कहा जाता है? विटामिन बी समूह में होने के कारण इसको क्या कहा जाता है आपको बताना है। विटामिन बी, सामूहीकरण, बी कॉम्प्लेक्स या फिर ये सभी। तो राइट आंसर क्या होगा ये आपको यहां पर बताना है। तो क्या कहते हैं इसे? बी कॉम्प्लेक्स कहा जाता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सात। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, थायमीन विटामिन किस रोग को ठीक करता है? जो थायमीन विटामिन है वह किस रोग को ठीक करता है? बेरी बेरी, एनीमिया, पेलेग्रा या फिर एड्स। तो राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला आपको बताना है। जो थायमीन विटामिन है वह किस रोग को ठीक करता है? तो वह करता है बेरी बेरी रोग को ठीक। ठीक है, बी वन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, थायमीन की प्राप्ति के साधन कौन कौन से हैं? जो थायमीन की प्राप्ति के जो साधन हैं वह कौन कौन से हो जाते हैं ये आपको बताना है। अंकुरित अनाज, दाल, मांस, मछली, अंडा, खमीर व सूखे मेवे या फिर यह सभी। तो थायमीन की प्राप्ति के साधन कौन कौन से हैं ये आपको बताना है। अंकुरित अनाज व दालों से प्राप्त होता है थायमीन, मांस, मछली, अंडा से थायमीन प्राप्त होता है, खमीर और सूखे मेवे से होता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर दा हो जाएगा ये सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, बेरी बेरी रोग कितने प्रकार का होता है? जो बेरी बेरी रोग है वह कितने प्रकार का होता है ये आपको बताना है। एक, तीन, दो, पांच या चार। बेरी बेरी रोग कितने प्रकार का होता है? तो यह तीन प्रकार का होता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, विटामिन बी टू को क्या कहते हैं? विटामिन बी टू जो है उसे क्या कहते हैं? Riboflavin, pantothenic acid, nicotinic acid या फिर थायमीन। राइट आंसर क्या रहने वाला है ये आपको बताना है। विटामिन बी टू को क्या कहा जाता है? तो उसे क्या कहते हैं? राइबोफ्लेविन कहते हैं। क्या कहते हैं भाई? राइबोफ्लेविन कहते हैं।
बिट्टू क्या हो जाएगा? बी टू को ध्यान से पढ़ोगे तो कहोगे बिट्टू, बिट्टू राइबो यहाँ पे रहेगा या फिर नहीं रहेगा, है ना। राइबो नाम में छुपी ट्रिक, बी टू तो क्या कहेंगे? बिट्टू, ठीक है, क्या कहेंगे? बिट्टू। और बिट्टू क्या करा होगा भाई? राइबो यहाँ पर रहेगा या फिर नहीं रहेगा, तो राइबोफ्लेविन, इस प्रकार से आप याद रख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा, कह रहा है यहाँ पर राइबोफ्लेविन के स्रोत कौन से हैं? जो राइबोफ्लेविन के स्रोत हैं वो कौन से हैं? मांस, दाल, अनाज, ये सभी। राइबोफ्लेविन के स्रोत कौन से हैं ये आपको यहाँ पर बताना था, तो इसका राइट आंसर जो रहने वाला है वो कौन सा हो जाएगा? मांस भी हो जाएगा, दाल भी हो जाएगा, अनाज भी हो जाएगा, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? उपयुक्त सभी इनमें से आपके राइबोफ्लेविन प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, राइबोफ्लेविन की कमी से रोग होता है, कौन से रोग होते हैं आपको बताना है। राइबोफ्लेवोनोसिस, जीभ बैंगनी रंग की होना, या फिर चिलोसिस, ये सभी। तो राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है, तो यहाँ पर हो जाएगा ये सभी, ठीक है। राइबोफ्लेविन की कमी से कौन सा होता है? राइबोफ्लेविनोसिस होता है, जीभ बैंगनी रंग की हो जाती है और चिलोसिस रोग भी हो जाता है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर दा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, नियासिन की खोज किसने की थी? जो नियासिन है उसकी खोज किसने की थी? गोल्डबर्गर ने, पारे ने, मुल्डर ने या ये सभी ने? राइट आंसर क्या रहने वाला है ये आपको यहाँ पर बताना था। तो नियासिन की खोज जो की थी वो किसने की थी? गोल्डबर्गर ने की थी। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, नियासिन की कमी से कौन सा रोग उत्पन्न होता है? Cheilosis, pellagra, malaria, anaemia. Right answer हमारा क्या हो जाएगा? नियासिन की कमी से जो रोग होता है वो होता है पेलेग्रा। कौन सा रोग होता है? पेलेग्रा रोग हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, यहाँ पर नियासिन के अच्छे स्रोत कौन से हैं? जो नियासिन है उसके अच्छे स्रोत कौन से हैं? अनाज, मूंगफली, सूखा खमीर, ये सभी। जो नियासिन के हैं मुख्य स्रोत तो वही अनाज भी हो जाएगा, मूंगफली भी हो जाएगी, सूखा खमीर भी हो जाएगा, तो राइट आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, नियासिन के प्रभाव से फोर डी रोग होता है। नियासिन का जब प्रभाव होता है तो फोर डी रोग होता है, यह क्या है? डर्मेटाइट डर्मेटाइड्रस, डिमो डिमोन्सिया बा डेथ, डायरिया या फिर ये सभी। तो राइट आंसर क्या रहने वाला है? डी फोर रोग है, यह क्या है? डर्मेटाइटिस टाइटर्स है और डिमोन्सिया बा डेथ है, डायरिया है, तो यहां पर राइट क्या हो जाएगा? उपयुक्त सभी हो जाएगा, यह सभी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, विटामिन बी सिक्स को क्या कहा जाता है? विटामिन बी सिक्स को क्या कहा जाता है यह आपको बताना है। Pyridoxine, nicotinic acid, beriberi, riboflavin. तो राइट आंसर क्या रहने वाला है?
तो यहां पर क्या हो जाएगा? बी सिक्स हो जाएगा पायरिडॉक्सिन। क्या हो जाएगा? पायरिडॉक्सिन। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, विटामिन बी सिक्स के अच्छे स्रोत कौन कौन से हैं? संतरा, अंगूर, दूध, दही, सलाद, आंवला व नींबू या फिर ये सभी। तो विटामिन बी सिक्स के जो अच्छे स्रोत हैं, कह रहा है अच्छे स्रोत कौन से हैं, तो अच्छे स्रोत हो जाएंगे भाई दही, दूध, दही और सलाद। तो जिन लोगों का आंसर आ चुका है ऑप्शन नंबर बा, बिल्कुल राइट आंसर आते हुए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, पायरिडॉक्सिन की कमी से समस्याएं उत्पन्न होती हैं। अनिद्रा आती है, बमन होना होता है, भूख में कमी होती है या फिर ये सभी। पायरिडॉक्सिन की कमी से समस्याएं आती हैं, तो भाई बी सिक्स की कमी से क्या होता है? पायरिडॉक्सिन, सॉरी बी सिक्स को ही पायरिडॉक्सिन कहा जाता है। इसकी जब कमी हो जाती है, बी सिक्स की कमी हो जाती है तो समस्याएं क्या आती हैं? अनिद्रा देखने को मिलती है, बमन भी हो सकता है और भूख में कमी भी हो सकती है। तो राइट का आंसर क्या हो जाएगा? ये सभी हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, इसको देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है पायरिडॉक्सिन की मात्रा शरीर में कितनी चाहिए? पायरिडॉक्सिन की जो मात्रा है वो शरीर में कितनी होनी चाहिए ये आपको बताना है। 1.5 से 2.6 मिलीग्राम, 1.5 से 2 मिलीग्राम, तीन तीन से 4 मिलीग्राम या फिर ये सभी। राइट आंसर क्या रहने वाला है ये आपको बताना है। पायरिडॉक्सिन की मात्रा शरीर में कितनी होनी चाहिए। तो जिन लोगों का आंसर आ चुका है 1.5 से 2 मिलीग्राम, तो जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर बारह आ रहा है बिल्कुल राइट आंसर आते हुए भी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, पेन, पेंटोथेनिक एसिड को क्या कहते हैं? जो पेंटे पेंटोथेनिक एसिड है उसे क्या कहा जाता है आपको बताना है। Anti dermatitis factor, diarrhoea, dementia या फिर अराइबोफ्लेविनोसिस। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। पेंटोथेनिक एसिड को क्या कहते हैं? उसे कहते हैं एंटी डर्मेटिस फैक्टर। क्या? Anti dermatitis factor. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कह रहा है तुम्हारा पेंटोथेनिक एसिड की खोज किसने की थी? मुल, मुल्डर ने, विलियम्स ने, फंक ने या फिर ये सभी। अब एक ही बच जाते हैं, कौन? मिलियम्स। कौन? विलियम्स। ठीक है, सॉरी विलियम्स। पेंटोथेनिक एसिड की खोज किसने की थी? विलियम्स ने की थी। फंक ने विटामिन की की थी, मुल्डर ने प्रोटीन की की थी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। पेंटोथेनिक एसिड के कार्य हैं। पेंटोथेनिक एसिड के कार्य क्या हैं आपको बताना है। प्रोटीन के चयापचय में, शारीरिक वृद्धि में, कोएंजाइम का कार्य करने में या फिर ये सभी। तो राइट आंसर क्या रहने वाला है आपको बताना है।
तो पेंटोथेनिक जो एसिड है उसका कार्य क्या होता है? प्रोटीन के चयापचय में, शारीरिक वृद्धि में, कोएंजाइम के कार्य करने में। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये सभी रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, पेंटोथेनिक एसिड की कमी से कौन सी समस्याएं होती हैं? पेंटोथेनिक एसिड जो होता है उसकी कमी से कौन कौन सी समस्याएं होती हैं आपको बताना है। पेट में दर्द, जी मिचलाना, बाह सॉरी बाह बा टांगों में दर्द होना, या फिर ये सभी। राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। पेंटोथेनिक एसिड की कमी से होने वाली जो समस्याएं हैं वो है पेट में दर्द होना, जी मिचलाना, वहां बा टांगों में दर्द होना। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये सभी रहने वाला है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है बायोटिन को क्या कहते हैं? Vitamin A, vitamin B, vitamin vitamin H, vitamin B, vitamin K. Biotin को क्या कहते हैं? बायोटिन को क्या कहते हैं? विटामिन एच कहा जाता है। बायोटिन को क्या कहा जाता है भाई? विटामिन एच कहा जाता है। ठीक है, विटामिन एच की कमी से क्या होता है? बालों का झड़ना होता है। आगे बढ़ते हैं, बायोटिन की खोज किसने बा कब की? बायोटिन की खोज या विटामिन एच की खोज किसने बा कब की थी, ये आपको यहां पर बताना है। बैटमैन ने 1916 में, विलियम्स ने 1933 में, स्टिलटर ने स्टिलर ने 1940 में, या फिर ग्योर्गी ने 1934 में। राइट आंसर क्या होगा? बायोटिन या फिर विटामिन एच की खोज किसने की थी? बैटमैन ने की थी 1916 में। किसने? बैटमैन ने की थी 1916 में। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है बायोटिन के स्रोत हैं दूध, मूंगफली, आंवला या फिर ये सभी। जो बायोटीन का जो अच्छा स्रोत है वो कौन है भाई? मूंगफली हो जाता है। बायोटिन या फिर विटामिन एच कहां से प्राप्त होती है? मूंगफली से हमें प्राप्त होती है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर फोलिक एसिड की उत्पत्ति कौन से लैटिन शब्द से हुई है? जो फोलिक एसिड है उसकी उत्पत्ति जो हुई है लैटिन के किस शब्द से हुई है ये आपको बताना है। फोलियम, फोलिकुलर, फेमस या फिर फैमिलियर। राइट आंसर क्या होगा यहां पर आपको बताना था। ठीक है, तो फोलिक एसिड की उत्पत्ति कौन से लैटिन शब्द से हुई है? फोलियम से हुई है। किससे हुई है भाई? फोलियम से हुई है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या होने वाला है? फोलिक एसिड के अन्य नाम क्या है ये आपको बताना है। फोलिक एसिड के अन्य नाम क्या है आपको बताना है। विटामिन सी है, विटामिन एच, विटामिन एम है, या फिर स्ट्रेप्टोकोकस लैक्टिस रिफेक्टर है, या फिर ये सभी है। तो राइट आंसर क्या रहने वाला है आपको बताना है।
फोलिक एसिड के अन्य नाम कौन कौन से हैं? पहला हो जाता है विटामिन सी को भी फोलिक एसिड कहते हैं, विटामिन सी क्या कहते हैं? फोलिक एसिड कहते हैं। विटामिन एम को भी फोलिक एसिड कहते हैं और स्ट्रेप्टोकोकस लैक्टिस रिफैक्टर को भी फोलिक एसिड कहा जाता है। तो राइट आंसर हो जाएगा ये सभी। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है फोलिक एसिड के स्रोत हैं। जो फोलिक एसिड है उसके स्रोत क्या है? अंगूर है, खमीर व चावल की परत है, या फिर आंवला है, या फिर ये सभी है। तो राइट आंसर क्या रहने वाला है? जो फोलिक एसिड होता है vitamin C, vitamin S, vitamin M और स्ट्रेप्टोकोकस लैक्टिस रिफैक्टर जो होता है, इसका स्रोत क्या होता है? इसका स्रोत होता है खमीर चावल की परत। खमीर से प्राप्त होगा आपके लिए और चावल की परत से आपको फोलिक एसिड प्राप्त होता है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर फोलिक एसिड की कमी से कौन सा रोग होता है? फोलिक एसिड जो होता है उसकी कमी से कौन सा रोग होता है? Anaemia, beriberi, malaria, pellagra. Folic acid की कमी से कौन सा रोग होता है? तो वो होता है भाई एनीमिया। जिन लोगों का आंसर आ चुका है ऑप्शन नंबर आप बहुत ही अच्छा जा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि कोलिन घुलनशील होता है। जो कोलिन होता है वो घुलनशील किसमें होता है? पानी में, अल्कोहल में, आवा दोनों में, इनमें से कोई नहीं। तो कोलिन जो होता है वो पानी में भी घुलनशील होता है और अल्कोहल में भी घुलनशील होता है। तो राइट आंसर क्या रहने वाला है? और वा दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कोलिन की कमी से कौन से रोग होते हैं? जो कोलिन होता है उसकी कमी से कौन से रोग होते हैं, यहाँ पर आपको बताना है। किडनी का नेक्रोसिस, एनीमिया, फैटी लीवर या फिर ये सभी। तो राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है यहाँ पर आपको बताना है। तो कोलिन की कमी से कौन से रोग होते हैं? किडनी का नेफ्रोसिस हो जाता है, एनीमिया हो जाता है तथा फैटी लीवर हो जाता है। तो क्या राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये सभी रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, विटामिन बी बारह को किस नाम से जानते हैं? पायरिडॉक्सिन विटामिन बी सिक्स को, निकोटिनिक एसिड या फिर साइनोकोवा हाँ साइनोकोबालामाइन या फिर थाइमिन। तो राइट आंसर क्या रहने वाला है यहां पर आपको बताना है। विटामिन बी बारह को किस नाम से जानते हैं? तो साइनोकोवा अरे यार साइनोकोबाला कोबालामाइन है ना, साइनोकोबालामाइन के नाम से जानते हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। विटामिन बी बारह की कमी से कौन सा रोग होता है? आपको बताना है कौन सा रोग होता है विटामिन बी बारह की कमी से, मतलब साइनोकोबालामाइन की कमी से। पहला दे रखा है मैक्रोसाइट मैक्रोसाइटिक एनीमिया, परनीसियस एनीमिया, वृद्धि में कमी या फिर यह सभी। तो राइट आंसर क्या रहने वाला है? तो विटामिन बी बारह या फिर कोबालामाइन की कमी से जो रोग होते हैं वो कौन से होते हैं? पहला हो जाता है मैक्रोसाइटिक एनीमिया तथा परनीसियस एनीमिया तथा वृद्धि की कमी, है ना। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर दा रहने वाला है ये सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, विटामिन बी बारह, विटामिन बी ट्वेल्व में विटामिन बी ट्वेल्व के कार्य हैं, कौन से कार्य हैं आपको बताना है। कोशिका का निर्माण, प्रोटीन का चयापचय या फिर नाड़ी ऊतकों का चयापचय या फिर होता है ये सभी। तो आपको बताना है बी ट्वेल्व, विटामिन बी ट्वेल्व के क्या क्या कार्य हैं। तो विटामिन बी के कार्य हैं कौन से हैं? कोशिकाओं का निर्माण भी यही करती है, प्रोटीन का चयापचय करती है तथा नाड़ी ऊतकों का चयापचय करती है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर रहने वाला है दा, ये हो जाएगा ये सभी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है पैरा एमिनो पैरा अमीनो है ना, सही है, पैरा अमीनो बेंजोइक एसिड किसके लिए उपयोगी है? पैरा एमिनो बेंजोइक एसिड किसके लिए उपयोगी है आपको बताना है। वृद्धों के लिए, दुग्ध स्रावण के लिए, बच्चों के लिए या फिर गर्भावस्था के लिए। तो यहां पर कौन सा बिल्कुल राइट आंसर रहने वाला है? पैरा एमिनो बेंजोइक एसिड किसके लिए उत्पाद किसके लिए उपयोगी है? तो वो हो जाता है दुग्ध स्रावण के लिए। किसके? दुग्ध स्रावण के लिए उपयोगी है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? एस्कॉर्बिक एसिड, पेंटो पेंटोथेनिक एसिड या फिर निकोटिनिक एसिड या फिर थाइमीन। तो राइट आंसर क्या रहने वाला है? तो विटामिन सी का नाम क्या है? एस्कॉर्बिक एसिड। खट्टे चीज मिलती है। विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग उत्पन्न होता है? Beri beri, scurvy, anaemia, diarrhoea. Diarrhoea गंदे पानी से, एनीमिया एनीमिया हो जाती है तुम्हारे आयरन की कमी से, स्कर्वी विटामिन सी से, बेरी बेरी बी वन से। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो राइट आंसर हो जाएगा स्कर्वी, ठीक है। विटामिन सी के कार्य होते हैं, विटामिन सी के क्या कार्य होते हैं? दांतों को स्वस्थ रखना, लोहे के फेरिक को फेरस में बदलना, लोहे के फेरिक को फेरस में बदलना, घाव भरना, ये सभी। तो राइट आंसर क्या रहने वाला है? विटामिन सी के जो कार्य होते हैं, दांतों को स्वस्थ रखना भी होता है, लोहे के फेरिक को फेरस में बदलना होता है, घाव भरना होता है। तो राइट आंसर क्या जाएगा? ये सभी अपना रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। विटामिन सी की कमी से समस्याएं उत्पन्न होती हैं। छाती में दर्द, जिंजिवाइटिस, बच्चों में स्कर्वी, ये सभी। विटामिन सी की कमी से समस्याएं उत्पन्न होती हैं, कौन सी होती हैं ये यहाँ पर आपको बताना है। तो छाती में दर्द भी देखने को मिलेगा, ठीक है, जिंजिवाइटिस भी देखने को मिलती है, झंझनाहट दांतों में, बच्चों में स्कर्वी तथा राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर दा हो जाएगा ये सभी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, विटामिन सी के स्रोत कौन कौन से हैं? विटामिन सी के जो स्रोत हैं वो कौन कौन से हैं? आंवला, आंवला, संतरा, नींबू या फिर ये सभी। विटामिन सी के स्रोत कौन कौन से हैं? तो विटामिन सी के स्रोत भाई आंवला भी हो जाता है, संतरा भी हो जाता है, नींबू भी हो जाता है, तो राइट आंसर हो जाएगा ये सभी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, कोल कोलजन के कोलेजन होना चाहिए, कोलेजन के निर्माण में कौन सा विटामिन कार्य करता है? कोलेजन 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 के निर्माण में कौन सा विटामिन कार्य करता है? Vitamin C, vitamin A, vitamin B, vitamin K. Right answer हमारा क्या रहने वाला है? तो कोलेजन के निर्माण में कौन सा विटामिन कार्य करता है? तो विटामिन कार्य करता है विटामिन सी। जिन लोगों का आंसर आ चुका है ऑप्शन नंबर आ बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, विटामिन सी घुलनशील विटामिन विटामिन है। विटामिन सी घुलनशील विटामिन है, अल्कोहल में, पानी में, वसा में या फिर सभी में। और बी और सी किसमें घुलनशील होते हैं? पानी में घुलनशील विटामिन है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो हमारे खत्म होते हैं भाई कम से कम 80 प्लस क्वेश्चन हमने यहाँ पे समाप्त कर दिए, ठीक है। ये हमारा कौन सा हो जाता है? part-6 हो जाता है। किसका हो जाता है part-6? फूड न्यूट्रिशन और हाइजीन का, आहार पोषण और स्वच्छता का पार्ट नंबर 6। पार्ट नंबर 7 आपको जल्दी ही मिलने वाला है, ठीक है। पार्ट नंबर जो 7 है वो आपको जल्दी ही मिलने वाला है। तो वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, PDF डाउनलोड करना है तो टेलीग्राम पर जाइए, डिस्क्रिप्शन में रखा है लिंक, और पांचों वीडियो का भी डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, वहां पर जाके आप पांचों वीडियो को पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। लाइक करना है, शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, PDF को डाउनलोड करना है, अच्छे प्रकार से पढ़ना है, नंबर अच्छे लाना है, ठीक है। तो फ्रेंड्स जय हिंद, जय भारत।